श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। सोमवार की अष्टमी का उपाय एक पूजनीय श्री पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा बताया गया है। यह उपाय आप सभी जरूर करें। आपके जीवन की हर समस्या का समाधान इस उपाय में है। यदि आप किसी परेशानी में हैं, आप किसी बीमारी से जूझ रहे हैं, या फिर आप पर कर्जा बढ़ गया है, या फिर आपकी ज़िंदगी में कोई कष्ट चल रहा है, हर परेशानी का समाधान सोमवार की अष्टमी का है। आप सोमवार की अष्टमी के दिन सुबह स्नान आदि के बाद मंदिर जरूर जाएं। मंदिर जा कर के आपको सात बेलपत्र घर से ज़रूर ले जानी है, एक लोटा जल ले जाना है, अक्षत के कुछ दाने ले जाने हैं। सात बेलपत्र पर आप चंदन से बीच वाली पत्ती पर ओम जरूर लिख लें, आजू बाजू वाली पत्ती पर उसी चंदन से बिंदी लगा लें। चाहे तो आप केसर से ओम लिख सकते हैं, लेकिन अधिकतर लोगों की रिक्वेस्ट थी कि हमारे पास केसर नहीं मिल पाता है, केसर काफ़ी महंगा आता है और असली नकली का फ़र्क हमें समझ में नहीं आता है। तो आप घबराए ना, आप केसर युक्त चंदन मिलता है मार्केट में, उसे ले आएँ, तो उससे आप ओम लिख लें। आजू बाजू वाली पत्तियों पर एक एक बिंदी जरूर लगा लें उस चंदन से, जो केसर युक्त चंदन मिल जाएगा आपको, दस बीस रुपए की डिब्बी आती है, आप उसे ले आएँ। और देखिए, एक एक करके आपको एक एक बेलपत्र शिवलिंग पर समर्पित करते जाना है और आप अपनी मनोकामना बोलते जाएं। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलने के साथ साथ एक एक बेलपत्र आपको शिवलिंग पर समर्पित करना है। उसके बाद आप एक लोटा जल शिवलिंग पर अर्पित करें। उसके बाद आते समय आप अपनी मनोकामना बोलकर एक बेलपत्र जरूर उठाकर घर ले आएं, उसे संभाल करके अपने मंदिर वाले स्थान पर रख दें, या फिर आप ऐसी जगह पर रख दें जहां पर स्वच्छता बनी हो, वहां पर रख दें। और आप देखते ही देखते आपकी हर समस्या का समाधान उस एक बेलपत्र से होता चला जाएगा। आपको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आप बस इस उपाय को कर लीजिएगा, आपकी हर एक मनोकामना पूर्ण होगी, अतिशीघ्र पूर्ण होगी, आपके हर एक काम बनते चले जाएंगे। आप इस उपाय को अवश्य कीजिए। सोमवार की अष्टमी साल में बहुत कम आती है, तो यह मौका आप बिल्कुल ना छोड़िए। जब भी सोमवार की अष्टमी पड़े आप इस उपाय को अवश्य कीजिए। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारे चैनल पर और भी उपाय डले उन्हें अवश्य देखिएगा। श्री शिवाय नमः।